अब तक हमने सीखा कि यूक्लिड डिवीजन लेमा में क्या क्या होता है, मतलब क्या क्या होता है होने का, होने की सेंस में कि हमने सीखा कि कैसे एक नंबर को इसके मल्टीपल के साथ उसके रिमाइंडर के साथ लिखा जाता है। जैसे हमने सीखा कि जब उसने बोला कि a is equal to two Q plus one, लिखा ना हमने, क्लियर है। ऐसे ही हमने जितनी भी टर्म में थी सबके सब लिख ली। हमने एक बात नोटिस करना, हम आपने एक बात नोटिस की होगी इन सबके सब कंसेप्ट में जो कि हमने तीन चार लाइन लिखी थी और हमने एक इक्वेशन बना के यहाँ पे आपके सामने रखी है। सबकी सब इक्वेशन सेम है, सबकी सब इक्वेशन सेम है और सबकी सब इक्वेशन में ये केवल जो मल्टीपल है, कहीं पे Q है, कहीं पे W है, कहीं पे A है, कहीं पे M है और कहीं पे N है। ये जितने भी मैंने लिख के आपको दिखाए हैं ये सारे के सारे क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं। और इंटीजर में भी कौन से इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर। कौन से इंटीजर, पॉजिटिव। ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकते, ऐसा बात नहीं है नेगेटिव के चांस नहीं है, नेगेटिव के हो सकते हैं, यस और नो, लेकिन हमारी एनसीईआरटी में इतना ही दिया है तो हमें उतना ही पढ़ना है। उसने क्या बोला है, positive integer. Euclid division lemma applicable in the positive integer, yes और नो। अब जरा इसे देखें, लेमा क्या बोलता है, ये जो कंसेप्ट है वो क्या बोलता है, a is equal to two Q plus one. ध्यान से देखें, ये जो a है वो क्या है, उसके पास कितने संतरे थे, क्लियर है जी। ये वो चीज है जो उसने काउंट की, क्या की, काउंट की, यस और नो। और ये वो चीज है जो हम अपने हिसाब से लिख रहे हैं कि हमारे हिसाब से दो दो के पेयर कितने बने होंगे, हाउ मच। ये किसका रिप्लाई है, हाउ मच का रिप्लाई है, हाउ मैनी, सॉरी, ये किसका रिप्लाई है, हाउ मैनी का। किसका रिप्लाई है बच्चे, ये हाउ मैनी का रिप्लाई है ये, ठीक है। अब ये जो बच गया वो किसका, ये क्या है, ये है आपका remainder. Remainder in the sense ये है शेषफल। शेषफल मतलब जो मटेरियल बाद में बच गया, यानी कि जो काउंट नहीं हुआ। इस बात को एक शॉर्ट वे में आपको समझाने की कोशिश करता हूं, जरा समझे। मान लो ये कोई संख्या है 22, इस 22 संख्या को मेरे को भाग देना है 5 से, पा-, पांच चौका बीस, फाइव फोर जा कितने होते हैं 20, रिमाइंडर विल बी 2। क्लियर है जी। अब इस बात का फिजिकल इंटरप्रिटेशन हम आज तक समझ नहीं पाते हैं, समझ रहे हो। इसका फिजिकल इंटरप्रिटेशन क्या है, ये 5 है तो इस 5 का मतलब क्या है, 22 है तो इस 22 का मतलब क्या है, ये 4 है तो इस 4 का मतलब क्या है, ये 2 है तो इस 2 का मतलब क्या है। ये केवल हमें बता सकता है यूक्लिड डिवीजन लेमा। अब इस बात को समझ लें, ध्यान से समझें और इसको समझ, समझने के साथ साथ अपने जब क्वेश्चन करो तो इसको अप्लाई करने की कोशिश करना। क्लियर है। जरा देखो, ये जो 5 है ये बताता है हम कितने पेयर में काउंट करेंगे, हम कितने कितने वे में इसको देखना चाहते हैं। मैंने बोला जब मैं किसी संख्या को भाग करता हूं, मान लो जब मैं भाग करता हूं 5 को दो से। क्लियर है जी? दो दूनी चार। रिमाइंडर कितना आएगा? एक आएगा बच्चे। वो क्या बोल रहा होता है कि भाई मैं दो पे चला गया और चार बच गया और एक हो गया रिमाइंडर। सही हूँ। अब यहाँ पे आए पाँच के बीस बच गया कितना? दो। जरा समझे, ये जो चार होता है ये बोल रहा होता है कि मेरे जैसे पाँच, इसमें संख्या में कितने बनेंगे? चार बनेंगे। ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ। ये जो चार है उसका मतलब ये है कि मैं 22 के अंदर पाँच पाँच के, 22 के अंदर पाँच पाँच के जो पेयर बनेंगे वो कितने बनेंगे? चार बनेंगे। इस बात को समझें, अगर उस बंदे के पास 22 ऑरेंजेस होते और मैं पाँच पाँच में गिन रहा होता तो मेरे पास केवल कितने बनते? चार ग्रुप बनते। हाउ मैनी? फोर। और मेरे पास एक्स्ट्रा कितने बचते? दो बच जाते। क्लियर है जी? तो मैं इस बात को कैसे लिख सकता हूँ? 22 इज इक्वल टू फाइव। मैं पेयर किसमें काउंट करना चाहता हूँ? फाइव में। इंटू में क्या लिखना चाहता हूँ? फोर। कितनी बार? फोर टाइम्स। प्लस में कितना आएगा? दो। दो क्या होगा? रिमेनिंग। क्लियर है जी? अब एक बात को समझ लें, ये जो दो होता है और यहाँ जो ये पाँच होता है, ये दो हमेशा ही कम होगा इस पाँच से। यस और नो? ये जो दो होगा वो हमेशा ही कम होगा पाँच से। मान लो इन द केस आप बोलोगे सर आप तो क्रैमिंग करवा दी इस बात की कि ये छोटा होगा, इसको हम समझ लेते हैं जरा ध्यान से समझे इस बात को। अगर ये बड़ा होता तो एक बार और भाग नहीं चला जाता, अगर ये बड़ा होता पाँच से तो एक बार और भाग चला जाता, अगर ये बराबर होता तब भी एक बार भाग चला जाता। ये छोटा है तभी भाग नहीं जाएगा, ये छोटा है तभी यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर ये बड़ा होता तो हम एक बार इसको फिर भाग कर देते, समझेगी नहीं? तो हमेशा ही, हमेशा ही जो भी रिमाइंडर होगा, जो भी क्या होगा, रिमाइंडर होगा, वो हमेशा ही डिवीजर से छोटा होगा, हमेशा ही डिवीजर से क्या होगा? छोटा होगा। क्लियर है जी? इसको हम क्या बोलते हैं? रिमाइंडर। इसको हम क्या बोलते हैं? डिवीजर। और इसको हम क्या बोलते हैं? क्वोशेंट। और इसको हम क्या बोलते हैं? डिविडेंड। ठीक है जी, हमने देख लिया कि कैसे इस टर्म को नोट किया जाता है और ये कैसे चीजें लिखी जाती हैं। ये जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये जो स्टैंडर्ड फॉर्म है ना, आपको लिखना आ रहा है, मैं आपको समझा पा रहा हूँ कि ये टेक्निक इतनी अच्छी है। ये कौन सी टेक्निक है? यूक्लिड डिवीजन लेमा। और यही हमने जब ये एग्जाम्पल सीखा, if two is count in the, if पे, if counted in the pair then one will remain, वो जो हमने एग्जाम्पल किया था उसका अर्थ ये है, हमें ये सिखाना कि हम हर नंबर को, कोई भी नंबर हो, हम उस हर एक नंबर को इस फॉर्म में लिख सकते हैं।
क्लियर है जी? तो हमने उस टर्म का मतलब समझ लिया, हमने ये भी समझ लिया कि ये क्या होगा, हाउ मैनी का रिप्लाई होगा, और ये यहाँ पे जो भी लिखा जाएगा, यहाँ पे जो भी लिखा जाएगा वो हमेशा ही क्या होगा, पॉजिटिव इंटीजर होगा। क्या होगा? हमेशा ही पॉजिटिव इंटीजर होगा। क्लियर है जी? यही था यूक्लिड डिवीजन लेमा कंसेप्ट। अब, अब देखते हैं, अगर मैं एक आध एग्जांपल और लेके आपको समझाना चाहूं ताकि आपको थोड़ी क्लियरिटी बने। जैसे मैं लिखूं thirty is equal to four into में सेवन प्लस में टू। क्यों? मेरे को पता है जब मैं तीस को चार चार के पेयर में काउंट करूंगा तो मेरे पास कितने पेयर आएंगे, हाउ मेनी, सेवन, और साथ में कितना आएगा, टू। क्लियर है जी? तो मैं इसकी एक आपको स्टैंडर्ड फॉर्म लिख के देता हूं ताकि उस स्टैंडर्ड फॉर्म से आप रिलेट कर पाए अपने कंसेप्ट को। क्लियर है जी? जैसे जो लिखी गई है वही लिखता हूं जो आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, A is equal to B into Q plus R. Clear है जी? आर का मतलब आप बड़ी अच्छी बात ही जानते हैं, क्या होता है, रिमाइंडर। क्या होता है बच्चे, रिमाइंडर। क्लियर है जी? ये जो क्यू होता है वो क्या, क्यू जो होता है वो आपका क्या होता है, क्योसेंट होता है। क्या होता है, क्योसेंट। क्लियर है जी? ये जो बी होता है वो क्या होता है आपका, डिवीजर, और ये जो ए होता है वो हमेशा ही आपका क्या होता है, डिविडेंड। जरा इस बात को और समझ लें हिंदी वाले बच्चे। ए जो होगा वो हमेशा ही क्या होगा, भाज्य। क्या होगा, भाज्य। ये जो बी होगा वो तो आपका क्या होगा, भाजक। क्या होगा, भाजक। क्यू जो होगा वो हमेशा क्या होगा, भागफल। क्या होगा, भागफल। आर जो होगा वो क्या होगा, शेषफल। क्या होगा, शेषफल। और एक बात हमेशा ध्यान में रखें, जो ये आर होगा, जो ये आर होगा वो हमेशा ही छोटा होगा बी से। जो आर होगा वो हमेशा ही छोटा किससे होगा, बी से। ये हर केस में एप्लीकेबल है भैया, ये इस इस केस में नहीं, ये जितने भी केस होंगे, कोई भी नंबर, कोई भी नंबर यदि इस फॉर्म में लिखा जाता है तो उसके अंदर ये प्री कंडीशन है कि जो बी होगा वो हमेशा ही बड़ा होगा किससे, रिमाइंडर से। हमने ये बात देख ली, क्लियर है। हमने ये बात यहां पे भी देख ली, यस और नो, समझे कि नहीं समझे? ये हमेशा ही क्या होगा, छोटा होगा। चार के पेयर में बनाओगे दो बचेगी नहीं बचे, जब तुमने चार चार के पेयर बनाए ये दो क्या बच गया, छोटा बच गया, तो दो एक साइड रह गया, समझे। और यहाँ पे जब था बाईस था तो पांच पांच के तुमने पेयर बनाए, यहाँ पे कितने बच गए, दो बच गए, तो जो दो है वो पांच से क्या है, छोटा है। क्लियर है जी? यही था आपका यूक्लिड डिवीजन लेमा। अब हम आगे इसको, इसकी, इसी की हेल्प से सीखेंगे कि कैसे ये पूरा कंसेप्ट, ये जो पूरा कंसेप्ट हमने अपने माइंड में बसाया है कि A is equal to B Q plus R है, वो कैसे हेल्प करेगा हमारी एचसीएफ निकालने में। किसमें क्या निकालने में, महत्तम समापवर्तक निकालने में।
तो हमने सीख लिया कि यूक्लिड डिवीजन लेमा की हेल्प से हम कैसे एक किसी भी नंबर को, कोई भी नंबर को हम कैसे एक फॉर्म के अंदर ड्राइव कर सकते हैं। और उसकी जो स्टैंडर्ड फॉर्म जो निकल के आई हमारे सामने, वो निकल कर आई है a is equal to b into q plus r. Clear है? जहां पे a क्या है आपका डिविडेंड, b क्या है आपका डिवीजर, q क्या है आपका क्वोशेंट, r क्या है आपका रिमाइंडर। क्लियर है जी? ये है पूरा आपका कंसेप्ट जो आपको देखना है। अब बड़े ध्यान से सुने, मैंने प्रीवियस क्लासेस में आपको बताया है कि r is less than b, yes और no, but r is equal to zero और और ग्रेटर देन जीरो, यस और नो। ये हमेशा r जो है वो जीरो से बड़ा ही रहेगा। क्या रहेगा? जीरो से बड़ा ही रहेगा या जीरो से बराबर रहेगा, लेकिन b से हमेशा क्या रहेगा? छोटा रहेगा। b से क्या रहेगा? छोटा रहेगा। ये हमेशा ये अप्लीकेबल है, हमेशा ही अप्लीकेबल है। जहां a और b क्या होंगे? पॉजिटिव इंटीजर्स होंगे। क्या होंगे? पॉजिटिव इंटीजर्स। क्या होंगे बच्चे? पॉजिटिव इंटीजर्स। क्लियर है स्टूडेंट्स? ये हो गया पॉजिटिव इंटीजर्स। ठीक है जी, यही था आपका यूक्लिड्स डिवीजन लेमा का स्टैंडर्ड फॉर्म। अब इसको एचसीएफ की फॉर्म में आपको ड्राइव करके दिखाता हूं। जैसे मान ले हमारे पास कोई दो नंबर है, हमारे पास हम नंबर मान लेते हैं, एक m है और एक क्या है, n है। क्लियर है? हमें यह पता है कि m जो है, m जो हमारा जो नंबर है वो ग्रेटर देन है n से। सही हूं जी। अब मैंने पाया, सबसे पहले तो हमने ये फॉर्म लिख दी, इसका ब्रीफ लिख दिया। अब हमें एचसीएफ डील करना है और मैं m और n के बीच का, बीच में एचसीएफ निकालना चाहता हूं, इन दोनों नंबरों का एचसीएफ निकालना चाहता हूं। और मेरे को एक बात पता है कि m जो है वो बड़ा है n से, m जो है वो बड़ा है किससे? N से। अब बड़े ध्यान से सुने बच्चे, अगर ये इससे बड़ा है इसका मतलब दो कंडीशन हो सकती हैं। यदि मैं इसी, इसी रूप से इसको भाग करना शुरू करूं, m n divided by m, clear है जी, n divided by m, obvious सी बात है वो छोटा है तो वो क्या बनेगा, डिवीजर बनेगा, और जो बड़ा है वो क्या बनेगा, डिविडेंड बनेगा। सही हूं जी। अब ये भाग होते चलेंगे, ये भाग होते चलेंगे, ये एक अलग फंडा है, हम इस फंडे पे आते हैं, रुको अभी इसके लिए। इससे पहले हम एक बात डील कर लेते हैं कि मान लो ये जो n है वो m का मल्टीपल है, n जो है वो m का क्या है, मल्टीपल है। अगर n m का मल्टीपल है इसका मतलब r is equal to क्या हो गया, जीरो।
आर का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? जीरो हो गया। जहाँ पर भी आपको ऐसे दो नंबर मिले जहाँ पे एक दूसरे के वो मल्टीपल हों, जैसे मैं एक एग्जांपल लेके दिखाता हूँ आपको। मान लो एक नंबर 24 है और एक नंबर क्या है, 8 है। अब आपको पता है अगर इन दोनों नंबरों का एचसीएफ निकालो, एचसीएफ का मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि इन दोनों चीजों में जो सबसे ज्यादा कॉमन है वो चीज निकालनी हो हमें, तो हमें पता है इन दोनों में कॉमन क्या आएगा। हमें पता है कि ये 24 जो है वो 8 का ही होता है, 8 के पहाड़े में आता है। इसका मतलब अगर कोई छोटी से छोटी संख्या हम निकालें तो वो छोटी से छोटी संख्या क्या निकलेगी, 8 निकलेगी। क्या निकलेगी, 8 निकलेगी। और वो 8 निकलेगी तो वो 8 जो है 24 से भाग हो रहा है, यस और नो। अब मैं क्या करूँगा, 24 यहाँ पे लिखूँगा, 8 यहाँ लिखूँगा, 8 तीये 24, that is equal to 0, yes और no, that is equal to 0। यही बात बोली मैंने, अगर ये इसका मल्टीपल हो जाए, यदि ऐसा क्या हो जाए, if it is, if they are, if they are multiple of each other, तो आर इधर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आर इधर क्या हो जाएगा बच्चे, जीरो हो जाएगा। अगर आर जीरो हो गया यानी कि जो छोटी रकम है वही तुम्हारी क्या हो जाएगी, एचसीएफ हो जाएगी। यानी इस केस में जो छोटा होगा, smaller number, smaller number will be your HCF. HCF का मतलब महत्तम समापवर्तक। क्लियर है जी। तो हमने एक केस ये सीख लिया। अब दूसरा केस जानते हैं कि दूसरे केस के अंदर हमें करना क्या होता है। दूसरे केस के अंदर हम क्या करेंगे, 24 8, 8 में निकल गया, 8 तीन चौबीस हो गया, ये हो गया 0। अगर मान लो मैं कोई दो डिफरेंट नंबर लेता हूं, दो डिफरेंट नंबर मींस मैंने ले लिया कोई नंबर ले लिए, एक ले लिया 24 और एक ले लिया यहां पे 32, सही है। दो नंबर हैं, दोनों अलग-अलग हैं, क्लियर है जी, एक दूसरे का कोई भी मल्टीपल नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चनों में हम क्या करते हैं, ऐसे क्वेश्चनों में हम क्या करते हैं, यूक्लिड डिवीजन लेमा की फॉर्म यूज करते हैं और वो हमारी हेल्प करती है कैसे क्वेश्चनों में एचसीएफ निकालने के लिए, ये हम सीखेंगे अभी। देखें जरा, सबसे पहले यहाँ पे जो बड़ा नंबर लिखा हुआ है कितना है, ये 32 है, तो 32 हम कहाँ लिखेंगे, इधर लिखेंगे, ठीक है जी। 32, 32 में हमें कितने पार्ट चाहिए, 24 के पार्ट चाहिए, क्लियर है जी। इसके लिए सबसे बढ़िया मेथड ये है कि आप इसको भाग करना शुरू करें। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा 32 और यहाँ पे लिखा 24 क्लियर है जी? 24 एकम 24 रिमाइंडर कितना बचेगा? 8 तो मैं इस बात को कैसे लिख सकता हूँ? यहाँ पे क्या लिखूँगा? 24 के 32 के अंदर कितने पार्ट बने? एक पार्ट बना। साथ में रिमाइंडर कितना दिया भैया? रिमाइंडर दिया कितना? आठ। तो आठ ही कहाँ लिख दूँगा? इधर। सही है? अब इसके बाद क्या करूँगा? उस 24 को इधर लेके आऊँगा। सही है जी? आठ तिया चौबीस। रिमाइंडर कितना आ गया? ज़ीरो। जब तक रिमाइंडर ना आए तब तक इसका पीछा मत छोड़ना। क्लियर है जी? जब तक रिमाइंडर ना आए तब तक इसका पीछा मत छोड़ना। और जो लास्ट वाला डिवीजर होगा आपका, जो लास्ट वाला डिवीजर होगा, वही आपका क्या होगा? एच सी एफ़ होगा। क्या होगा? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा। अब इस बात को यहाँ पे लिखते हैं। मैं, मैं मैंने देख लिया कि 32 जो है वो 24 का कितने ग्रुप बनते हैं? एक ग्रुप बनता है और आठ बचते हैं। अब मैं देख लेता हूँ कि आठ के कितने ग्रुप, ध्यान से सुने, आठ के कितने ग्रुप 24 में बनेंगे। 24 इज इक्वल टू आठ गुणा में कितना आएगा? तीन। अब ये रिमाइंडर कितना आ गया इधर? ज़ीरो। जहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए उसी टाइम समझ लेना जो तुम्हारा डिवीजर है वही तो आपका क्या हो जाएगा? एचसीएफ हो जाएगा। वही आपका क्या हो जाएगा? एचसीएफ हो जाएगा। सही हूँ जी? एक बार फिर देख लें, मैंने क्या बताया? यूक्लिड डिवीज़न लेमा होता है, ये एक टेक्निक है जो हेल्प करती है हमारी एचसीएफ निकालने में। क्या निकालने में? एचसीएफ निकालने में हमारी हेल्प करती है। A is equal to B into Q plus R लिख दिया हमने। फिर हमने जाना कि जो बी है उससे हमेशा ये आर जो है वो छोटा रहता है। आर किसके बराबर हो सकता है? आर या तो ज़ीरो होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा। हमेशा ही होता है, हर पॉजिटिव इंटीजर के साथ ये एप्लीकेशन हमेशा ही आती है। क्लियर है? यही स्टेट करती है हमें यूक्लिड डिवीज़न लेमा। इसके बाद ये हमारी एचसीएफ में हेल्प करती है इसी टेक्निक से। इसी टेक्निक से कैसे? ध्यान से सुने। मैंने दो नंबर लिया एम और एन, साथ में मैंने मान लिया कि एम जो है वो बड़ा है एन से। सही है? तो सबसे पहली जो कंडीशन हमारे पास आती है वो ये आती है, if they are multiple of each other, अगर ये एक दूसरे के मल्टीपल हैं, क्लियर है, तो हमें क्या मानना होगा, वहाँ पे आर ऑटोमेटिकली ही ज़ीरो हो जाएगा। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम जान गए अगर ये आठ मल्टीपल है इस चौबीस का, अगर ये आठ फैक्टर है इस चौबीस का, यस और नो, इसका मतलब अगर मैं इसको इससे भाग देता हूँ तो रिमाइंडर मेरे पास कितना आता है? ज़ीरो आता है। रिमाइंडर कितना आता है? ज़ीरो आता है। यदि रिमाइंडर ज़ीरो आता है इसका मतलब डिवीजर कौन बचा? आठ बचा। तो आठ ही हमारा क्या हो गया? आठ ही हमारा क्या हो गया? एचसीएफ हो गया। क्या हो गया? एचसीएफ हो गया। सही है, क्लियरिटी बन गई। अब दूसरा कंसेप्ट, अगर ये दोनों नंबर अलग अलग हों, अगर ये दोनों नंबर अलग अलग हों, तो हमने जाना यदि ये दोनों नंबर अलग अलग होते हैं, मैंने वो दो, दो नंबर मान लिए 24 और 32, तो मैं मेरे को क्या करना है, इसके अंदर मेरे को एचसीएफ निकालना है। तो मैं क्या लिखूँगा सबसे पहले 32, क्लियर है। वो किसका मल्टीपल देखना है मेरे को, 24 में देखना है। तो मेरे को पता लगा कि भैया 32 के अंदर 24 का कितने, 24 के पेयर कितने बन सकते हैं। मैंने सोचा, मैंने देख लिया, कैसे देखा, भाग करके देखा, भाग करके देखा तो मेरे को, मैं, मैं, मेरे को मिला कि मैं तो केवल भैया एक ही पेयर बना सकता हूं। इसमें कितना पेयर बना सकता हूं, एक ही पेयर बना लिया मैंने, एक बना के रख दिया, मेरे पास बचा कितना, 8 बचा, क्लियर है। मैंने वो 8 क्या लिख दिया, यहां पे लिख दिया, बन गई बात। अब मेरे को ये जो 24 मेरे पास आया था, इसी के अंदर मैं देखना चाहता हूं कि मेरे जो रिमाइंडर बचा है उसके कितने पेयर बन रहे हैं, कि उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, उस 24 डिवीजर को इधर लेके आना पड़ेगा, क्लियर है। और यहां से ये 8 भाग करना पड़ेगा, आठ तीन चौबीस, that is equal to zero, यानी कि <clears throat> इसके मल्टीपल इसमें भी बनते हैं, अगर इसमें बनते हैं तो इसमें भी बनते हैं, समझे कि नहीं समझे। 8 का जो मल्टीपल है, 8 के सभी मल्टीपल 24 में बनते हैं। 8 एक मल्टीपल होता है 24 का, और, और 8 ही मल्टीपल होता है किसका, 32 का। क्लियरिटी बनेगी नहीं बनी? तो हमें पता लगा कि लास्ट में जो बचेगा वो कितना बचेगा, 8 बचेगा। वही आपका क्या होगा बच्चे, एचसीएफ होगा। तो स्टूडेंट्स ये था आपका यूक्लिड डिवीजन लेमा। इसके बाद जो हमें देखना है वो देखने इनके ऊपर न्यूमेरिकल, उसके कितने क्वेश्चन, कैसे हमें अलग-अलग प्रॉब्लम में ये जो मेथड है वो हेल्प करता है जानने में कि उस नंबर का एचसीएफ क्या है या एक स्टैंडर्ड नोटेशन कैसे आती है, वो हम सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।